हालो एबरीवन वेल्कम बैक तो मैं यूटूब चैनल स्टेरी टाइम विक मी आजका मेरा टॉपिक है बायो फार्मस्यूटिक्स क्लासिफिकेशन सिस्टम तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे इसके इंट्रोडक्शन से तो चलिए देखते हैं बायो फ क्लासिफिकेशन सिस्टम है वो एक तरह का क्लासिफिकेशन सिस्टम है जिसमें की ड्रग को क्लासिफाइ किया गया है उसकी एक्वसॉल्यूबिलिटी और उसकी इंटेस्टाइनल पर्मियोबिलिटी के बेसे पहें इसमें क्या है ड्रग को क्लासिफाइ किया गया है उस ड् इंतेस्टाइनल पर्मेबिलिटी के बेस्ट पहें, तो next है, it is a guide for predicting the intestinal drug absorption providing by USFTA and the intestinal permeability classification is based on a comparison to intravenous injection, अच्छा, इसमें क्या है, इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें जो है, ड्रग को classify किया गया है, एक तो उसकी solubility के बेसिस पहें, दूसरा उसकी permeability के बेसिस पहे इसमें जो term solubility है, या solubility को किस तरह से classify किया गया है, वो classify किया गया है, on the basis of US active guidelines, और जबकि जो इसमें permeability को classify किया गया है, on a comparison to intravenous injection, तो next हम देखते हैं, कि BCS में कौन सी classes में drug को किस तरह से classify किया गया है, तो चली देखते हैं, यहाँ पर हमारे पास एक table दिया हुआ है जिसमें की मैंने आपको जो भी drug की सारी, जिस तरह से की drugs को classify किया गया है, वो दिखा गया है, तो इसमें देखिए, यहाँ पर class दिया हुआ है, solubility, permeability and examples, अच्छा, तो BCS को क्या है, चार classes में classify किया गया है, class 1, class 2, class 3 and class 4, okay, class 1 की बात करें, तो class 1 में क्या है, high solubility and high permeability ह और इसका जो example है, वो है, propranolol, इसके राबा भी friends, इसके बहुत से example दे रखे हैं, वो मैं आपको next, आगे बताऊँगी, और class 2 में जो दे रखा है, class 2 में क्या है, low solubility है, high permeability है, और इसका जो example है, वो है, glymaniclamide, और class 3 की बात करें, तो class 3 में क्या है, high solubility है, और low permeability है, और इसका example है, sematidin, और next हम बात करते है, class 4 की, तो class 4 में क्या है, low solubility रहेगी, low permeability रहेगी, and इसका example, furosamide, तो आप इसे, इस टेबल को इस तरह से याद कर सकते हो, क्योंकि आपको पहता है, सबसे पहले क्या होगी, कोई भी drug जो है, किसी भी aqueous media, या फिर जो भी आपक lipid media है, तो उसमें सबसे पहले वो soluble होगी, और after जब वो soluble होगी, उसके बाद जाके वो, कि आपका जो cell membrane है, वो उसको permeate करेगी, या फिर उसमें permeability रहेगी, ठीक है, तो इसमें इस तरह से आपको याद करना है, सबसे पहले solubility, फिर आपकी permeability, class 1 की बात करे, जिसमें की high solubility, high permeability, class 2 की बात करें, तो low solubility and permeability high है, class 3 की बात करें, तो class 3 में क्या है, solubility high है, और permeability low है, ओकी, और class 4 में low solubility and low permeability, ओकी, तो चलिए, next हम देखते हैं, इन classes को detail में, सबसे पहले बात करें, class 1 की, तो class 1 में क्या है, drug of this class exhibit high absorption number and high dissolution number, ठीक है, इसमें आप जानते हो, इसमें क्या रहेगा, इसमें जो solubility रहेगी, high solubility की वज़े से क्या रहेगा, उसमें जो absorption number है, वो भी high रहेगा, और finally उसका dissolution number भी ज़ादा रहेगा, और next बात करते है, इसमें जो rate limiting step रहेगा, वो रहेगा dissolution, okay, if the dissolution is very rapid, then gastric emptying rate becomes the rate determining step, okay, और next देखे, तो these compounds are well absorbed and their absorption rate is usually higher than excretion rate, okay, और इसमें जो examples रहेंगे, इसमें drugs के examples रहेंगे, मेंली मेटोप्रलोर, लेल्टिजाम, बेरपमिल, और प्रोप्रैनोलोर, जो की कार्डियोवैस्कुलर अजेंट से मेली हार्ड डिजीस में यूज की जाती है, तो next time बात करते है, class 2 की, तो देखे, class 2 में क्या है, class 2 में, इसमें drug have a high absorption number but a low dissolution, ठीक है, इसमें क्या रहेगा, इसमें जो absorption रहेगी, वो तो faster रहेगी, ज्यादा रहेगी, बट इसका जो dissolution rate रहेगा, वो कम रहेगा, class 2 drugs का, और इसमें क्या रहेगा, जो इसमें in vivo drug dissolution होगा, वो एक तरह का rate limiting step रहेगा, और the bioavailability of these products is limited by their solvation rate, और जो class 2 में जो drugs को classify किया गया है, उनकी जो bioavailability रहेगी, वो कम रहेगी, और इसमें जो examples आएंगे drugs के, वो आएंगे, गली, बैनकलमाई, फैनिटोईन, देनाजोल, मैफानेमेक एसिट, निफेडीपिन, किटो प्रोफिल, नैप्रोक्षन, कार्बामा, जैपिन, और किटो कोनन सोल्स, ठीक है, तो ये जो है drugs के example है, जिनको की classify किया गया है, अंडर BCS classification के class 3 में, next time, sorry, class 2 में, next time बात करते है class 3 की drugs के, तो class 3 की drugs में क्या देखा गया है, इसमें जो drug permeability रहेगी, वो एक तरह का rate limiting step रहेगा, और these drugs exhibit a high variation in the rate and extent of drug absorption, और जो class 3 में, जो drug involved की गई है, वो drugs राती है, सीमेटिदिन, रेंटिदिन, एसाइक्लोविड, नियोमाइसेन, बी, एटिनोल, और क्याप्टोप्रेल, ठीक है, ये जो drugs है, इनको classify किया गया है, अंडर class 3, और next time बात करते है, class 4 drug के, तो class 4 drugs क्या है, जिनकी solubility भी low रहेग और in class में कौन से drugs आएगी, किस तरह से drugs आएगी, these compounds have poor bioavailability, okay, इनकी क्या है, जो bioavailability रहेगी, बहुत ही poor रहेगी, and they are usually not well absorbed through the intestinal mycosa, and इसमें जो drugs आएगी, वो drugs के examples है, जिसे कि hydrochlorothiazide होगी, furosamides होगी, and taxose होगी, ये वो drugs है, जो class 4 में आएगी, BCS classification के अंडर, okay, तो ये थी मेरी आज की वीडियो, I hope आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो, अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो, तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा, like कीजिएगा, हो सके तो share कीजिएगा, thank you.